हिमाचर के कांगर्स प्रत्याषी विक्रमादित्य सिंग्ग की मा पतिबाश सिंग्ग ने कंगना रणाओड को लेकर विवादित बियान दिया है जिसको लेकर सियासत और तेज हो गई है अब इस मामले पर मद्धिवदेश की पूर मुख्य मंत्री उमा भारति का ब्यान सामन अपना बचाव कंदों में सक्षा में वह पूरी ताकत के साथ अपना बचाव करती हैं और सामने वाले की बोलती बंद कर देती हैं। कॉंगर्स मेताओ द्वारा लगातार महिला शक्ती पर विवादित बयान देने पर उमा भारती ने कहा कि कॉंगर्स का तो चरित्र ही ऐसा है नामा सामी कांड के बारे में सभी को पता है। मुझे लगता है कि जिनके खिलाब वो बोली हैं वो इतनी समर्थ है इन बातों का जवाब देने के लिए कि उसको किसी प्रोटेक्शन की ज़रुरत नहीं है। तो कांग्रेश का शरित रहना महिला बिरोदी उनने महिलाओं के टुकड़े टुकड़े करके उनको भट्टियों में भूना है आप भूल गए कि इस बात को इसके साथ ही उनके साथ राहूल गांदी और सोनिया गांदी सभी लोगों को आना चाहिए हाला कि कोई फर्क पढ को ही देंगे इसके साथ ही उन्होंने प्रियंका गांदी के मंगल सूत वाले बयान पर भी पलटवार किया और कहा कि कारगिल में कितने सहीद हुए थे सभी को पता है राजिव गांदी और इंद्रा गांदी की शहादत को हम भूल नहीं सकते लेकिन प्रियंका और राहूल गांदी का इन दोनों की शहादत पर राजवी की करना सही नहीं है प्रियंका और राहूल राजवी के लिए शहीद थे हम सारे देश के लोग इस वाद के लिए दुखी थे इंद्रा जी की शहादत पर भी और राजीव जी की शहादत पर भी हम सब उनको मानते हैं कि देश के लिए शेहिद हुए लेकर शहादत पर बोट मांगना उस पर आप देख रहे हैं डखल न्यूज